नमस्कार, मैं हूं श्रेय आर्या और आप देख रहे हैं India News Sports. भारत और South Africa के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज दो दो से ड्रॉ रही। दोनों के बीच बेंगलुरु में सीरीज का फाइनल मैच खेला जाना था, जो कि बारिश के कारण रद्द हो गया। इस मैच में बारिश के कारण महज तीन दशमलव तीन ओवर का ही खेल हो पाया और सीरीज के शुरुआती दोनों मैच South Africa ने जीते थे, जिसके बाद RISHABH PANT की अगुवाई में भारत ने पलटवार किया और अगले दोनों मैच जीतकर सीरीज में बराबरी हासिल कर ली। सभी की नजर सीरीज के पांचवें और आखिरी मैच पर थी, मगर खराब मौसम के चलते फाइनल मैच बिल्कुल ही धुल गया। इसी के कारण भारत और South Africa के बीच सीरीज भी खत्म हो चुकी है और भारतीय टीम के सामने अब इंग्लैंड की चुनौती है। मगर इन सब के बीच HARDIK PANDYA की छुट्टी हो चुकी है। वैसे दूसरों की तरह हम बिना कारण इस पूरे वाक्य को मसालेदार नहीं बनाएंगे। माजरा क्या है साफ शब्दों में आपको बताते हैं। हुआ दरअसल ये कि इंग्लैंड का सामना करने से पहले भारतीय टीम HARDIK PANDYA की अगुवाई में आयरलैंड के खिलाफ दो टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेलेगी। इससे पहले HARDIK PANDYA को छुट्टी मिली है। BCCI ने आयरलैंड दौरे पर जाने वाली टीम को रवाना होने से पहले तीन दिन का ब्रेक देने का फैसला किया है। राहुल द्रविड़, श्रेयस अय्यर और RISHABH PANT सोमवार लंदन के लिए रवाना हो गए और BCCI चाहता है कि टी ट्वेंटी विशेषज्ञों को छोटा सा ब्रेक दिया जाए। BCCI के एक सूत्र ने बताया कि आयरलैंड के खिलाफ मैदान पर उतरने वाली भारतीय टीम टी ट्वेंटी टीम को तीन दिन का ब्रेक दिया जाएगा। कुछ खिलाड़ी आईपीएल से लगातार cricket खेल रहे हैं और यह सही है कि वे कुछ वक्त अपने घर पर बिताएं। सीरीज के लिए कोई बायो बबल नहीं होगा और सुरक्षित माहौल नहीं बनाया जाएगा, लेकिन खिलाड़ियों के लिए उनका परिवार उनके साथ नहीं जाएगा। रिपोर्ट्स के अनुसार आयरलैंड के लिए रवाना होने वाली टीम तेईस जून को एनसीए प्रमुख वीवीएस लक्ष्मण और सहयोगी स्टाफ के साथ मुंबई में एकत्रित होगी और फिर यहीं से डबलिन के लिए रवाना होगी। आयरलैंड के खिलाफ पहला टी ट्वेंटी मैच छब्बीस जून को और दूसरा टी ट्वेंटी मैच अट्ठाईस जून को खेला जाना है। इसके बाद कुछ खिलाड़ी इंग्लैंड में टीम के लिए जुड़ जाएंगे और मौजूदा वक्त में खिलाड़ी जिस तरह से व्यस्त हैं उसे देखकर तो वर्कलोड मैनेजमेंट काफी ज्यादा जरूरी है। अगर ठीक तरह से खिलाड़ियों के साथ इसे नहीं अपनाया गया तो आने वाले वक्त में खिलाड़ियों का प्रदर्शन भी थकान के कारण काफी नीचे जा सकता है। और यही कारण है कि यहाँ पर BCCI जहां भी मौका मिल रहा है खिलाड़ियों को आराम देने का पूरा प्रयास कर रहा है। तो आगे देखते हैं कि आने वाले वक्त में यह तीन दिन का आराम पांड्या के प्रदर्शन में कितना निखार लाता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें।